खबर rewa से है, जहां गत दिवस लोही से बाल उत्पीड़ना और मानवता को झकझोर देने वाली खबर आई थी, जहां एक छात्रा से झाड़ू पोछा और बर्तन साफ कराया जा रहा था। जब छात्रा ने मना किया तो गुंडई दिखाते हुए शिक्षकों ने छात्रा और छात्रा के पिता के साथ जमकर मारपीट की थी, जिसमें घायल छात्रा को बेहोशी की हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां उसे दस घंटे बाद होश आया था, जबकि पिता को पुलिस जबरन उठाकर थाने ले गई थी। उसी मामले में आज एस पी विवेक सिंह ने बताया कि दरअसल पिता को पुलिस ने इसलिए पकड़ा था क्योंकि शुरुआत में शिक्षकों ने मामला दर्ज कराया था कि जसवंत साहू छात्रा के पिता ने शिक्षक की उंगली काट ली है, जिस पर मामला दर्ज हुआ और पिता साहू को पकड़ा गया। जबकि देर रात छात्रा के परिजनों ने भी शिकायत दर्ज कराई थी कि छात्रा और उसके पिता के साथ मारपीट की गई, जिस पर जांच की जा रही है। जांच में जो भी तथ्य सामने आएगा सख्त विधि सामयिक कार्यवाही की जाएगी। ऐसे में सवाल यही उठता है कि आखिर पुलिस वालों ने मामले को पूरी तरह बिना जाने पिता को अकेले दोषी मानते हुए कैसे हिरासत में ले लिया, जबकि मारपीट तो उसके साथ भी हुई थी और बर्बरता की हद तो यह थी कि छात्रा को दस घंटे बाद होश आया था। कुल मिलाकर कहा जाए तो पुलिस को बिना प्रभावित हुए कार्यवाही करनी चाहिए, न कि अपुष्ट खबरों के आधार पर जल्दबाजी में एक पक्षी। बहरहाल अब देखने वाली बात यह होगी कि आगे चलकर पुलिस क्या जांच और फिर जांच की आंच में क्या कार्यवाही करती है और फिर कैसे इंसाफ दिलाती है पीड़ित बच्ची को। साथ ही बाल उत्पीड़ना पर शिक्षकों पर क्या कार्यवाही होती है, यह भी देखने वाली बात होगी।
इसमें दो चीज़ें आई थी। कल पहले एक घटनाक्रम ये आया कि एक शिक्षक ने रिपोर्ट किया कि जगवंत साहू नाम के व्यक्ति ने उसके साथ मारपीट की है और महेंद्र सिंह नाम का शिक्षक है उसकी उंगली काट ली है, जिसके आधार पर उसमें पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया था और आरोपी गिरफ्तार किया था। उसके उपरांत एक फिर जो आरोपी जगवंत साहू के फैमिली ने एक आवेदन दिया है और उनका ये कहना है कि जो बच्ची है जो उस स्कूल में पढ़ती थी उसके साथ उसको कुछ उससे सफाई वफाई कराते थे, झाड़ू पोछा कराते थे और फिर जब इस बात का विरोध उस, उसको इसके पिता को लगा तो फिर जब वो वहाँ पे स्कूल में आया तो उसके साथ उन्होंने मारपीट किया है। तो उस इसमें उन्होंने भी परिजनों ने भी आवेदन दिया है और जिसकी जांच की जा रही है और जैसा भी पाया जाएगा, अगर इसमें गलती पाई जाएगी तो उसमें भी कार्रवाई की जाएगी। परिजनों ने हॉस्पिटल के बाहर वहाँ पे एकत्रित होकर और वहाँ पे चक्का जाम भी किया था, जिनको समझाइश के बाद आवेदन लेके उसमें चक्का जाम खोला था। डॉक्टर से बच्ची की पूरी चेकअप भी कराया गया था और जैसी जानकारी आएगी उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। बच्चे अभी स्वस्थ है, उस ऐसा डॉक्टर ने कोई ऐसी अन्य चीज़ें कोई नहीं बताया उसमें। आ, ऐसा था क्योंकि पहले जानकारी हमारे शिक्षक के हिसाब से आई थी जिसकी उंगली कट गई है पूरी, तो उसमें हमने एफ I R कर दिया था। उसके उपरांत फिर परिजनों की भी शिकायत आई थी जो हमने आवेदन लिया है और जैसा पाया जाएगा उसमें अभी सब इंस्पेक्टर को लगाया है।